हेलो फ्रेंड्स, आपको यदि फाइब्रॉइड डायग्नोस हो गया है तो अब आपका रिएक्शन होगा, हाय मैं अब क्या करूँ, मुझे ये बीमारी क्यों होनी थी और ये ऐसी क्या बीमारी मेरे गले पड़ गई है जिसकी वजह से मुझे अब पता नहीं क्या क्या झेलना पड़ेगा। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको ये बताने जा रही हूँ कि यदि आपको फाइब्रॉइड डायग्नोस हुआ है तो उसको आप कैसे मैनेज करें, यानी कि फाइब्रॉइड के साथ कैसे आगे बढ़ें। Living with fibroid with ease, because there is always a treatment, always a therapy, always a support are there. So use them and don't afraid. Anxiety तो आप बिल्कुल ही ना कीजिए, डरिए बिल्कुल भी नहीं, हम सब आपके साथ खड़े हैं, घबराएं बिल्कुल भी नहीं। और यदि फाइब्रॉइड डायग्नोस हुआ है तो डेफिनेटली उसका इलाज भी है, तो घबराने की ज़रूरत तो बिल्कुल भी नहीं है। यदि आपको फाइब्रॉइड डायग्नोस हुआ है तो आप उसके लिए सबसे पहले अपने आप को शांत रखिए। सबसे बड़ा इलाज है किसी भी बीमारी का उस बीमारी को एक्सेप्ट कर लेना, यानी कि यदि आप बीमारी को समझ लेती हैं, उसकी राय जान लेती हैं, उसके इलाज समझ लेती हैं, तो आधी टेंशन तो खत्म हो जाती है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती है कि जब हम हमारी बीमारी को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। बीमारी होना और नहीं होना हमारे हाथ में नहीं है। वी कैन नॉट डिसाइड कि हमारे शरीर में कोई बीमारी होगी या नहीं होगी। डॉक्टर भी डिसाइड नहीं कर सकते, डॉक्टर ना आपको बता सकते पहले से कि आपको क्या बीमारी होने वाली है। ये सब चीज़ें नहीं डायग्नोस हो सकती, बट यदि अब डायग्नोस हो गया है तो एटलीस्ट आप उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लीजिए कि हाँ ठीक है, मुझे फाइब्रॉइड है। अब फाइब्रॉइड है तो क्या, उसका क्या हो सकता है, तो फाइब्रॉइड के क्या क्या इफेक्ट हो सकते हैं, क्या ट्रीटमेंट हो सकते हैं, क्या जांचें हो सकती है और कैसे उसके साथ आगे बढ़ा जा सकता है। तो वो सारी चीज़ें यदि आप किसी भी डॉक्टर से समझ लेंगी तो ऑटोमेटिकली आपके दिमाग से सारा डर खत्म हो जाएगा और आप हैप्पीली उसका ट्रीटमेंट करा पाएंगे। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट जानने की बात ये दी है, ये है कि सबसे पहला जो टेंशन दिमाग में आता है कि मेरे को जो फाइब्रॉइड है तो क्या वो कैंसर है, तो जी नहीं, फाइब्रॉइड कैंसर नहीं होता है। तो उसकी तो आप टेंशन दिमाग से निकाल ही दीजिए कि फाइब्रॉइड है तो कोई कैंसर है। तो सबसे पहले तो आप रिलैक्स हो जाइए कि आपको कैंसर नहीं है, फर्स्ट थिंग। दूसरी बात, यदि ये फाइब्रॉइड है तो अब इसका आगे क्या होगा। अब फाइब्रॉइड है तो उसका इलाज होगा। इलाज हमने आपको फाइब्रॉइड के काफ़ी सारे एपिसोड्स हमने बनाए हैं, उसमें इलाज का भी एक एपिसोड है, उसमें जाके आप समझ सकती हैं कि फाइब्रॉइड के क्या-क्या इलाज है। मेडिसिन्स भी हैं, सर्जरी भी हैं, और मेडिसिन और सर्जरी के अलावा कुछ नई टेक्निक्स भी आ गई हैं मार्केट में, जो भी इलाज अवेलेबल है। तो आप डॉक्टर से समझ के अपने लिए बेस्ट ट्रीटमेंट चूज़ कर सकती हैं। तीसरा, अब फाइब्रॉइड है तो प्रेगनेंसी होगी कि नहीं होगी, शादी यदि हुई है या नहीं हुई है, तो ये सारी चीज़ें भी बहुत मैटर करती हैं। क्योंकि यदि अभी आपकी शादी नहीं हुई है तो बच्चेदानी की सर्जरी कराने में बहुत डर लगता है कि आगे जाके मेरे बच्चे होंगे या नहीं होंगे। तो ये बात आप दिमाग से निकाल दीजिए कि फाइब्रॉइड होने के बाद और उसकी सर्जरी होने के बाद आपको बच्चे नहीं लगेंगे।
आप आराम से प्रेगनेंसी कर सकती हैं, खुशी खुशी कर सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो उस चीज़ का तो हम आपको अश्योर करते हैं कि आराम से आपकी प्रेगनेंसी हो पाएगी। तीसरा, आप आराम से शादी भी कर सकते हैं। चौथा सवाल आता है कि यदि सर्जरी हुई तो क्या मेरे पेट पर ऐसे निशान बनेंगे जो हमेशा के लिए सवाल खड़े करेंगे? तो ऐसा नहीं है। जो मार्क्स आते हैं बहुत ही माइनर होते हैं, जनरली दो से तीन महीने के अंदर वो दिखना भी बंद हो जाते हैं। और आजकल कॉस्मेटिकली बेटर या कॉस्मेटिकली अपीलिंग सूचर्स लगाए जाते हैं, स्टिचेस आजकल चिपकाने वाले भी ग्लू आ गए हैं जिससे कि स्किन के एजेस को चिपका दिया जाता है, जिससे बिल्कुल भी निशान नहीं दिखता और पता भी नहीं चलता कि सर्जरी हुई है। इसके अलावा तो अगला सवाल ये आता है कि सर्जरी यदि होती है तो क्या उसमें बहुत ज़्यादा दर्द होता है? तो नहीं, दर्द नहीं होता है, क्योंकि दूरबीन से जो सर्जरी होती है बहुत पेन फ्री सर्जरी होती है। सर्जरी के दौरान जनरल एनेस्थीसिया दिया जाता है और सर्जरी के बाद भी एब्डोमिनल ब्लॉक लगाकर यानी सुन करने के इंजेक्शंस लगा के दर्द को बिल्कुल खत्म कर दिया जाता है और 24 से 48 घंटे के अंदर आप बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। इसमें आपको पता भी नहीं चलता है कि आपको सर्जरी हुई है। अब सर्जरी के बाद क्या मुझे बहुत सारे परहेज रखने पड़ेंगे? तो जी नहीं, सर्जरी के बाद आपको किसी प्रकार का कोई परहेज नहीं बताया जाता। आप आराम से नॉर्मल आपका नहाना धोना, खाना पीना, घूमना फिरना सब कुछ चालू रहता है। उल्टा हम ये बोल के चलते हैं कि आप दलिया और खिचड़ी ना खाइए, रूटीन डाइट लीजिए और एंजॉय कीजिए अपनी लाइफ को। तो अब आप बताइए कि अब भी आपको कोई टेंशन है फाइब्रॉइड की? यदि आपको फाइब्रॉइड डायग्नोस हुआ है तो क्या आप उससे डरती हैं? हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए कि फाइब्रॉइड से आप, आपको कितना डर लग रहा है। मुझे नहीं लगता कि आपको फाइब्रॉइड से डरना चाहिए। डरना किसी भी बीमारी से नहीं चाहिए। डर के आगे जीत है और हमेशा अपना इलाज कराने में ही समझदारी है, क्योंकि यदि आप किसी भी बीमारी को पालते हैं, पोसते हैं, उसे बड़ा करते हैं तो डेफिनेटली वो आप अपने लिए एक खतरा पैदा कर रहे हैं और आप अपने एक शत्रु को या अपने एक दुश्मन को आप खिला पिला के बड़ा कर रहे हैं जो आपके एंटी में आप ही को नुकसान देने वाला है। तो इसलिए उसका डरे नहीं, उसे लड़कर उस पर जीत पाइए और अपने स्वास्थ्य को अच्छा बनाइए। और यदि आप अपनी बीमारी को एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो आप पहले तो अपने दिमाग से लड़ते हैं, हाय मुझे बीमारी क्यों, अब क्या, कैसे, ये वो। और दूसरा उस बीमारी से भी आपको लड़ना है। जब आप अपने आप से लड़ने में बिजी हैं तो बीमारी से कौन लड़ेगा? डॉक्टर अकेला नहीं लड़ सकता, आपके साथ ही लड़ सकता है। आपका इलाज तभी हो सकता है जब आप चाहेंगे। आप चाहेंगे कि मुझे इलाज कराना तो ही आप डॉक्टर के पास जाते हैं, तभी डॉक्टर आपका इलाज कर सकता है। डॉक्टर आपको समझा भी देता है तो भी आप जब तक नहीं चाहेंगे जब तक आपका इलाज नहीं हो सकता। इसलिए पॉजिटिव बने रहिए, अच्छा सोचिए, अच्छा होगा। हारी बीमारी सबके घरों में होती है, सबको तकलीफें आती है, लेकिन समय हमेशा एक जैसा नहीं होता है। डेफिनेटली बीमारी का इलाज होता है और हम आगे बढ़ जाते हैं। और ज़िंदगी में पता नहीं आगे क्या होने वाला कोई नहीं जानता, बट डेफिनेटली आज के समय की स्थिति के अनुसार आप इलाज का डिसीजन लीजिए, इलाज कराइए और स्वस्थ रहिए। और यदि कोई सवाल है तो हमसे पूछ लीजिए, टेंशन मत लीजिए। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।